Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं सैंडविच। इस सैंडविच को हमने बिना ब्रेड से बनाया है, तो जो लोग ब्रेड नहीं खाते हैं उनके लिए रेसिपी परफेक्ट है। तो इस बिना ब्रेड से हमने सैंडविच कैसे बनाया है उसके लिए आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना है। तो चलिए इस बिना ब्रेड से हम सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे 1 cup suji. तो यहाँ हमने बारीक वाली सूजी यूज़ की है। बस आपको मिक्सी जार में सूजी ऐड करके उसे ग्राइंड कर दीजिए एक बार, फिर हम इसे यूज़ करेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर रहे हैं हाफ कप दही। दही को हमने थोड़ा सा विस्क कर दिया था। फिर हम लेंगे 1 tablespoon chopped carrot, 1 tablespoon chopped capsicum, 1 tablespoon chopped beans, 1 tablespoon chopped onion. थोड़े से हम यहाँ पे कोरिएंडर लीव्स भी ऐड कर देंगे। 1 teaspoon red chilli flakes, salt अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड ऑन कर दीजिए। Half teaspoon oregano, 1/4 teaspoon black pepper powder और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। या आप अपने अकॉर्डिंग वेजिटेबल्स कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हो, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड ऑन कर सकते हो। और ये सारी वेजिटेबल्स और मसाले जो हमने इसमें ऐड किया है इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे हमारी सूजी के साथ। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप पानी और इसे हम फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। मेक श्योर यहाँ पे हमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, बस 1 कप पानी हम इसे ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड की है और सूजी पानी बहुत जल्दी सोक कर देता है, इसीलिए हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो, ये काफ़ी थिक है। तो सारी वेजिटेबल्स हमारी सूजी में अच्छे से मिक्स हो चुकी है और इसे हम कवर करके रेस्ट करने के लिए रखेंगे 10 मिनट्स के लिए, ताकि हमारी सूजी पानी को अच्छे से सोक कर ले। और 10 मिनट्स के बाद आप देख सकते हो ये और ज़्यादा थिक हो गया है। इसीलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 कप पानी, यानी 2 टेबलस्पून जितना हम पानी इसमें ऐड कर देंगे। तो एक साथ में हम सारा पानी ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा पानी हमने ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर रिमेनिंग पानी हम इसे में ऐड करके इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लीजिए, हमें इसे ज़्यादा लिक्विडी कंसिस्टेंसी का नहीं बनाना है। और हमारा No Bread Sandwich का बैटर बन के रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे eno. तो यहाँ मैंने मिंट फ्लेवर वाला eno यूज़ किया है, आप कोई भी फ्लेवर का eno यूज़ कर सकते हो। हाफ टी स्पून जितना eno हम इसमें यूज़ करेंगे। थोड़ा सा पानी भी इस पर स्प्रिंकल कर देंगे ताकि ये एक्टिवेट हो जाए। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि eno हमारे पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए।
इसे हमें फाइव टू टेन मिनट्स के लिए मिक्स करना है, हमें इसे ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करना है। और हमारा ये बैटर बन के रेडी है। आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हो, ये सेमी लिक्विड फॉर्म में बन के रेडी हो गया है। अब हम लेंगे सैंडविच मेकर, जिसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो इस सैंडविच को आज हम इस सैंडविच मेकर पे बना रहे हैं, तो इसीलिए हम इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारा सैंडविच स्टिक ना हो। तो दोनों साइड में हमने ये ऑयल अप्लाई कर दिया है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे स्पून की हेल्प से और फिर इससे हमारे सैंडविच मेकर पे रख देंगे। यानी जो बैटर हमारा रेडी हुआ हुआ है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके हमारे सैंडविच मेकर पे रख देंगे और इस तरीके से हम इसे अप्लाई करेंगे। तो इसे हमें स्प्रेड करते हुए अप्लाई करना है ताकि जो हमारा सैंडविच मेकर का जो शेप है वो हमारे सैंडविच पर आ जाए। इसी तरीके से हम दूसरे साइड पे भी हमारा बैटर को अप्लाई कर देंगे। तो हमारा ये बिना ब्रेड से सैंडविच बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होता है। इसे अब हम कर देंगे कवर और इसे हम टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए इसी तरीके से कुक कर लेंगे। या आप इसे तब तक कुक कर सकते हो जब तक इसका जो अपर पार्ट है वो गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। और टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के बाद जब हम इसे चेक करेंगे तो मेक श्योर आप इसे नाइफ़ के हेल्प से चेक कीजिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ऑयल अप्लाई करने के बाद भी हमारा जो सैंडविच का अपर कवर है वो स्टिक हो जाएगा। तो इसीलिए आप इसे नाइफ़ की हेल्प से स्क्रैच करते हुए रिमूव कर दीजिए और हमारा ये No Bread Sandwich बन के रेडी है। आप देख सकते हो इस पर काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है और ये काफ़ी सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है। ये सैंडविच बहुत ही हेल्दी सैंडविच है क्योंकि ये बिना ब्रेड से बना है और सूजी की वजह से हमारा ये सैंडविच बहुत ही टेस्टी सैंडविच बन के रेडी हुआ है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड सेफ कुकिंग।